झारखंड सरकार नियुक्ति वर्ष के तहत स्कूल से ड्रॉपआउट दो सौ तीस युवाओं को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नियुक्ति पत्र सौंपा। झारखंड सरकार के सहयोग और कल्याण गुरुकुल संस्थान के माध्यम से अनुसूचित जनजाति के एक सौ चौहत्तर, ओ बी सी के इक्यावन, अनुसूचित जाति के सात और अल्पसंख्यक समुदाय के छह युवाओं को सरकार द्वारा निर्माण क्षेत्र और इलेक्ट्रीशियन विभाग में ट्रेनिंग देकर प्रशिक्षित किया गया है। ये सभी युवा जमशेदपुर और खूंटी जिले से आते हैं। सरकार की इस पहल के जरिए गरीब और वंचित समुदाय के ड्रॉपआउट बच्चे जो स्कूल छोड़ने के बाद घर में समय काट रहे थे, वो अब सरकार और संस्था की पहल से कारपेंटर, वेल्डर, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन जैसे क्षेत्रों में जाकर अपने हुनर के बल पर दो पैसे कमा सकते हैं। नियुक्ति पत्र पाने वाले युवाओं को गोदरेज, वोल्टास, एल एंड टी जैसी कंपनियों के अलावा विदेशों में Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Kuwait जैसी जगहों पर काम करने का मौका मिलेगा।
सर, मुझे बहुत खुशी की बात है, बहुत खुशी की बात है कि मुझे मुख्यमंत्री जी से मिलने का मौका मिला। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा हमारे गुरुकुल के सभी टीचर्स को जो आप हमको यहाँ पर लाए और उनको मुख्यमंत्री से मिलने का मौका मिला। और लोकेशन हम लोग का पुणे का है, मिला कंपनी का नाम है। पुणे जाना है जी।
इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि हमें खुशी है कि हमारे राज्य से युवा दूसरे राज्य और विदेशों में झारखंड का नाम रोशन कर रहे हैं।
वहां भी यहाँ की बच्चियों को काम करते देखा, तो हमने नर्स की दिशा में तेजी से कदम बढ़ाया। इससे पहले थोड़ा वक्त मुझे वक्त मिला था राज्य को दिशा देने का, उस समय भी कई नर्सिंग कॉलेजेस को हम लोगों ने अप्रूव किया ताकि हमारी बच्चियां अधिक से अधिक नर्स बन सकें। और आप सभी नौजवान युवा यहाँ उपस्थित हैं, अब हम इस लक्ष्य का दायरा बढ़ा रहे हैं। आज नर्सिंग के क्षेत्र में महिला ही नहीं बल्कि पुरुष भी जा सकता है, इसलिए आप लोग आने वाला समय में हमारे नौजवान भी पुरुष नर्स का काम कर सकते हैं, आप उसका ट्रेनिंग ले सकते हैं। और बहुत बड़ा उसका दायरा है। आज के दिन में पुरुष नर्स नहीं मिलता है, और जहां कुछ है भी तो इतने अधिक पे स्केल पर इतना उसका अधिक तनख्वाह है तो उसको आप ज्यादा समय तक नहीं रख सकते। वो बड़े बड़े अस्पतालों में ही आपको यदा कदा दिखेंगे। यहाँ से कई मरीजों को हम लोग हेलीकॉप्टर, जहाज से दूसरे।
वहीं इस मौके पर झारखंड के कल्याण मंत्री चंपई सोरेन ने नियुक्ति पत्र पाए युवाओं की हौसला अफजाई करते हुए उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। इसके साथ ही राज्य में जल्द ही सात सौ शिक्षकों की नियुक्ति होगी। वहीं प्रशिक्षण प्राप्त युवाओं को स्वरोजगार के लिए राज्य सरकार की ओर से पच्चीस लाख रुपए तक के लोन में सब्सिडी देने की भी घोषणा की है। रांची से आशुतोष की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।